Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed second semester. According to Kanpur University, जो सेकंड सेमेस्टर एग्जाम आपका आपका एमसीक्यूज मोड में जुलाई के फर्स्ट वीक में होने को है, उसको टारगेट करते हुए ये हमारा Pedagogy of Mathematics का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है। जो परीक्षा सेकंड सेमेस्टर की पिछले साल जुलाई 2022 में हुई थी, इस बार भी जुलाई के फर्स्ट वीक में 2023 में परीक्षा होने को है। एग्जाम आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होने को है। तो ये जो क्वेश्चन पेपर है, आज हम इसको पूरी तरीके से सॉल्व करेंगे विद सटीक आंसर। ठीक है, क्वेश्चन पेपर को पूरा हल करने के बाद आप ये समझ पाएंगे कि क्वेश्चन पेपर का लेवल क्या रहता है, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कहां कहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्या आपको पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए। ठीक है, तो यूं तो आप कुछ भी पढ़ लीजिए, आप हजार क्वेश्चन, दो हजार क्वेश्चन पढ़ लीजिए, लेकिन क्या फायदा जो चीज हमारे आ, काम की नहीं है, या मतलब जहां से हमें जो मिल रहा है हम सब पढ़ रहे हैं। नहीं, जो चीज हमारे सिलेबस में है, जहां से क्वेश्चन बन सकता है, जो क्वेश्चन एग्जाम में आने के चांसेस हैं, उन पर फोकस कर, आ, करके अगर आप स्टडी करेंगे तो आप बेहतर कर पाएंगे। ये सब चीजें हमें पता लगती हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हमको ये बताता है कि ऐसे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो इंपॉर्टेंट हैं एंड कहां-कहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आइए इस क्वेश्चन पेपर को प्रॉपर तरीके से डिस्कस करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन कहता है कि गणित की प्रकृति है, the nature of mathematics is. गणित का नेचर क्या है? गणित बहुत ही ऑर्नामेंटल है, यानी कि सजावटी है, तार्किक है, लॉजिकल है, बहुत मुश्किल है, या फिर आम के लिए नहीं है, नॉट फॉर कॉमन, यानी कि जो कॉमन मैन है उनके लिए ये नहीं है। डिफरेंट जो हमारी मैथमेटिक्स है ना, इसका नेचर क्या है कि ये बहुत लॉजिकली बात करती है, तार्किक बात करती है। ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर जो इसमें बी हो जाएगा वो आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी के साथ में हम चले जाएंगे। अगला पॉइंट कहता है, किसने कहा कि गणित वह विज्ञान है जो आवश्यक निष्कर्ष निकालता है? किसका स्टेटमेंट है? ये आपका स्टेटमेंट है बेंजामिन पियर्स का। बेंजामिन बेंजामिन पियर्स कहते हैं कि गणित वह साइंस है, वो विज्ञान है जो नेसेसरी कंक्लूजन्स को ड्रॉ करता है, ड्रॉ आउट करता है, बाहर निकालता है, है ना, कंक्लूजन निकालता है, ऐसा बेंजामिन पियर्स कहते हैं। गणित जो है वह किसका विज्ञान है? Mathematics is the science of, किसका विज्ञान है ये? इंटेलेक्चुअल का, यानी कि बौद्धिक विज्ञान है, संख्याओं का विज्ञान है, गणनाओं का विज्ञान है, कैलकुलेशंस का साइंस है, या फिर सारे ही ऑप्शन इसमें सही हैं। देखिए, जो हमारा मैथमेटिक्स है इसमें हम इसमें हमारी बुद्धि का भी यूज होता है, यानी कि ये बौद्धिक विज्ञान भी कह सकते हैं। संख्याओं का विज्ञान तो है ही, क्योंकि संख्याओं का खेल इसमें खेला जाता है।
गणना भी हम करते हैं, कैलकुलेशंस करते हैं, तो इसलिए उपरोक्त सभी इसमें जो आपका आंसर हो जाएगा वह डी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, गणितज्ञ के कार्यों की सराहना करना किस मूल्य के अनुरूप है, यानी कि जो भी मैथमेटिशियंस हैं उनके वर्क को एप्रिसिएट करना, ठीक है, किस मूल्य के अनुरूप है ये? बौद्धिक, उपयोगितावादी, सौंदर्य या फिर इसमें से कोई भी नहीं है। तो यह आपका सौंदर्य के अंतर्गत आएगा, यह आपका एस्थेटिक के अंतर्गत आएगा, ठीक है। ऑप्शन सी जो है यहाँ पे वो राइट हो जाता है। एंड हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन इज हॉगबर्न हॉगबेन के अनुसार गणित सभ्यता का दर्पण है। यह कथन गणित के किस मूल्य से मेल खाता है? सांस्कृतिक मूल्य से, सामाजिक मूल्य से, अनुशासनात्मक मूल्य से या फिर इनमें से कोई भी नहीं है। हॉगबेन के अनुसार गणित जो है वह सभ्यता का दर्पण है। यह आपका सभ्यता सभ्यता के साथ जुड़ी है हमारी संस्कृति, क्या कल्चर के साथ जुड़ी है सिविलाइजेशन, और सिविलाइजेशन के साथ जुड़ी है कल्चर। तो सभ्यता का दर्पण है, यानी कि यह सांस्कृतिक मूल्य हो गया हमारा, ठीक है। इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए है वह आपका क्या हो जाता है, राइट हो जाता है। एंड हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन इज पाठ्य योजना की पांच चरणों वाली प्रणाली किसके द्वारा शुरू की गई थी? पाठ्य योजना की पांच चरणों वाली जो प्रणाली है वह हर्बर्ट के द्वारा शुरू की गई थी। ऑप्शन ए जो है वह राइट रहेगा। ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं डियर फ्रेंड जो टीचिंग सब्जेक्ट में सब में कॉमन होते हैं। अब ये जो पाठ्य योजना वाला क्वेश्चन है ये आपसे मैथमेटिक्स में भी, पेडागॉजी मैथ्स में भी पूछ सकता है, फिजिकल साइंस में भी पूछ सकता है, बाकी आपका चाहे वो जूलॉजी हो, बॉटनी हो, हिंदी, एसएसटी, कुछ भी हो, सब में क्वेश्चंस कॉमन रहते हैं टीचिंग सब्जेक्ट के बहुत सारे क्वेश्चन, ठीक है। चलिए हर्बर्ट हो गया इसमें आंसर। कौन सा कार्य शिक्षक से संबंधित नहीं है? योजना, मार्गदर्शन, शिक्षण या फिर बजटिंग। देखिए योजना बनाना, बच्चों का मार्गदर्शन करना, बच्चों को टीचिंग करना, ये सारे ही शिक्षक से संबंधित कार्य हैं, ये सारे ही शिक्षक के कार्य हैं। बजट का काम शिक्षक का कार्य नहीं है ये, ठीक है। इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी है वह आपका राइट हो जाएगा। एंड हम बढ़ जाते हैं आगे, आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें मिलता है, शिक्षक के पेशेवर कौशल में कौन सा बिंदु शामिल नहीं है? स्वयं का ज्ञान, यह बिंदु तो शामिल है, स्वयं का ज्ञान नहीं होगा, नॉलेज ऑफ सेल्फ नहीं होगा तो फिर काम कैसे चलेगा, है ना। नेक्स्ट वन इज अच्छा प्रयोग करने के लिए, बिल्कुल जी, हमें अच्छा अगर हम प्रयोग कर पाएंगे तो हम बच्चों को बेहतर सिखा पाएंगे। निगमन या फिर सामाजिक मामलों का संतोषजनक ज्ञान, जो भी हमारे समाज से संबंधित मामले हैं, विवाद हैं, उनसे संबंधित हमें बच्चों को एक सेटिस्फैक्शन नॉलेज देना है, सेटिस्फैक्ट्री नॉलेज देना है, संतोषजनक ज्ञान देना है, यह भी शिक्षक के पेशेवर कौशल में शामिल है। बस निगमन जो है वह इसमें इंक्लूड नहीं होता, डिडक्शन इंक्लूड नहीं होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी है वो आपका राइट हो जाएगा। एक सफल शिक्षक की कौन सी विशेषता नहीं है? व्यावहारिकता, समर्पण, आंशिक व्यवहार, आत्म अनुशासन। एक सफल शिक्षक की कौन सी विशेषता नहीं है? एक जो सफल शिक्षक है उसका व्यवहार अच्छा होता है, वह व्यवहारिक होता है, अपने आप को डेडिकेट करने वाला होता है, सेल्फ डिसिप्लिन्ड होता है, लेकिन ऐसा नहीं कि उसका व्यवहार पार्शियल हो, आंशिक हो, ठीक है। तो ये ऑप्शन यहाँ पे आपका सी जो है वो राइट हो जाएगा। ये आपकी एक अच्छे शिक्षक की विशेषता नहीं है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अनुमान लगाने की सबसे अधिक संभावना किसमें होती है? मिलान वाले जो क्वेश्चन होते हैं, ऐसे ए को बी से, बी को सी से, सी से डी को ऐसे जो मिलाए जाते हैं, क्या उनमें अनुमान लगाने की संभावना ज़्यादा रहती है, या फिर सही गलत वाले शब्दों में अनुमान आप ज़्यादा लगा सकते हैं कौन सही है कौन गलत है, या फिर बहुविकल्पीय शब्दों में आप खूब अनुमान लगाते हैं कौन सा सही है, या फिर इनमें से कोई भी आपका राइट आंसर नहीं है। डिफरेंट जो सही गलत वाले होते हैं कि इसमें ट्रू फॉल्स ढूंढिए है ना, ये ट्रू है, ये फॉल्स है, ये ट्रू है, ये फॉल्स है, वो जो सही गलत वाले होते हैं उसमें हम खूब अनुमान लगाते हैं, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो बी है यहाँ पे वो आपका राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। व्यापक सामान्यीकरणों की खोज करके नए सिद्धांतों को विकसित करना का उद्देश्य है किसका? क्रियात्मक अनुसंधान का, स्थानीय अनुसंधान का, या फिर मौलिक अनुसंधान का? यह आपका मौलिक अनुसंधान का उद्देश्य है। किसका उद्देश्य है? मौलिक अनुसंधान का उद्देश्य है। दैनिक पाठ्य योजना की तैयारी में शामिल है उद्देश्यों का निर्धारण, सामग्री का चयन, विधि का निर्धारण, या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर जो डी है वह आपका राइट हो जाएगा। दैनिक पाठ्य योजना की तैयारी में उद्देश्यों का निर्धारण होना चाहिए। जो भी हम पाठ्य योजना लेसन प्लान तैयार कर रहे हैं उसमें उसके पीछे उद्देश्य क्या है, किन उद्देश्यों को लेकर के हम उस पाठ्य योजना को तैयार कर रहे हैं, क्या-क्या सामग्री उसमें यूज होगी। ऐसा तो नहीं हम भूगोल पढ़ाने जा रहे हैं तो वहां पे हमें बच्चों को मैप भी दिखाना पड़ेगा, हो सकता है ग्लोब का भी यूज हो जाए, तो वो हमारी सामग्री हो गई। किस विधि से हम बच्चों को पढ़ाएंगे वो भी तो फिक्स करना है हमको, इसलिए पाठ्य योजना की तैयारी में सारी चीजें शामिल हो जाती हैं। क्रियात्मक अनुसंधान है, जो क्रियात्मक अनुसंधान है हमारा, वह कार्रवाई में एक शोध है, रिसर्च इन एक्शन है। विद्यालय योजना में सुधार करने के लिए प्रयोग किया जाता है, विद्यालय अनुसंधान का ही एक रूप है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो डी है वह आपका राइट हो जाता है। क्रियात्मक अनुसंधान की अवधारणा को पहली बार किसने लागू किया था? क्रियात्मक अनुसंधान की अवधारणा को पहली बार जो लागू करने वाले हैं वह एस एम कोरी हैं। कौन? एस एम कोरे, ठीक है। ऑप्शन सी जो है आपका वो राइट हो जाता है। क्वेश्चन इज, विद्यालय की योजना में सुधार के लिए निजी विद्यालय द्वारा किए गए विद्यालय की समस्याओं से संबंधित शोध क्या होगा?
तो यहाँ पे आपका क्रियात्मक अनुसंधान हो जाएगा। क्या होगा? एक्शन रिसर्च। एक्शन रिसर्च की आपकी एक B.Ed में फाइल भी बनती है, पूरी असाइनमेंट बनता है एक्शन रिसर्च का, पूरा इसी के ऊपर बनता है, ठीक है, जिसमें इसी से रिलेटेड हमें सारा कुछ लिखना होता है। शायद इसकी जो पी जो इसका क्या कहते हैं असाइनमेंट है वो मैंने अपलोड भी किया हुआ है पूरा। शिक्षा उद्देश्यों के वर्गीकरण के क्षेत्र में अग्रणी कौन है? शिक्षा उद्देश्यों के वर्गीकरण के क्षेत्र में अग्रणी इसमें कौन है? वह आपके ब्लूम है। कौन अग्रणी है, कौन सबसे आगे हैं? ब्लूम है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17, RCEM दृष्टिकोण का प्रयोग किसके उद्देश्य को लिखने के लिए किया जाता है? किसके उद्देश्य को लिखने के लिए? तो RCEM जो दृष्टिकोण होता है इसका प्रयोग संज्ञानात्मक पक्ष को लिखने के लिए किया जाता है। किसको? संज्ञानात्मक पक्ष को लिखने के लिए किया जाता है। कॉग्निटिव डोमेन की बात करता है। ऑप्शन जो ए है वह आपका राइट हो जाता है। एक अच्छा उद्देश्य होना चाहिए, a good objective should be विशिष्ट हो, परीक्षण योग्य हो, छोटा हो या फिर आकर्षक हो। तो एक अच्छा उद्देश्य जो होता है वह विशेष होता है, स्पेसिफिक होता है, उसके अंदर कुछ विशिष्टता होती है, इसीलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट हो जाता है। एंड हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की। निम्नलिखित में से कौन क्रिया शब्द नहीं है? ज्ञान, समझ, आवेदन या फिर उपरोक्त सभी जो है क्रिया शब्द नहीं है। तो यहाँ पे इसमें से कोई भी ऐसा शब्द नहीं है जो क्रिया शब्द हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिक्षार्थी द्वारा प्रदर्शित कोई भी दृश्य गतिविधि है सीखना, व्यवहार, अंतिम व्यवहार या फिर मानदंड। तो इसमें आपका राइट आंसर शिक्षार्थी द्वारा प्रदर्शित कोई भी दृश्य गतिविधि में आपका व्यवहार आ जाएगा, बिहेवियर आ जाएगा, ठीक है। चलिए RCEM दृष्टिकोण के अनुसार सही क्रम है। इसमें सही क्रम आपका अदा प्रदा प्रक्रिया होगा, अदा प्रक्रिया प्रदा होगा, प्रदा प्रक्रिया अदा या फिर प्रक्रिया अदा प्रदा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे RCM दृष्टिकोण के अनुसार जो सही क्रम है वह इनमें से कोई भी नहीं है, क्योंकि इसमें हम पहले इनपुट करते हैं, फिर प्रोसेस होता है, उसके बाद आउटपुट मिलता है। अगर इसमें पहले ये लिखा होता, कोई भी अगर इसमें से ये लिखा होता, अदा लिखा होता, फिर उसके बाद प्रक्रिया लिखा होता एंड उसके बाद अगर प्रदा लिखा होता, मुझे लगता है इसमें से कोई भी नहीं है। यहाँ पे अदा है, अदा के बाद प्रक्रिया नहीं है, फिर यहाँ पे प्रदा है, ठीक है, जो कि लास्ट में आना चाहिए था वो पहले दे दिया, फिर प्रक्रिया जो कि बीच में आती है उसको पहले दे दिया, इसलिए इसमें से कोई भी नहीं है। आंसर इसमें क्या सही हो जाता? सही तब हो जाता जब यहाँ पे होता अदा प्रक्रिया प्रदा, यानी कि इनपुट प्रोसेस फिर आउटपुट, इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी है वह आपका राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। एक इकाई योजना की आवश्यक विशेषताएं क्या होती हैं? जो एक जो यूनिट प्लान होता है, सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि उसके कुछ उद्देश्य होते हैं, वह टीचिंग सीक्वेंस में होता है और उसमें इकाई की सामग्री भी होती है, कंटेंट ऑफ द यूनिट होता है, इसलिए उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा। और हम बढ़ जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक इकाई योजना, एक इकाई योजना चाहिए, ए यूनिट प्लान शुड, एक इकाई योजना चाहिए, लचीला बने, परिचित विषयों से मिलकर बनता है, यानी कि जो एक इकाई योजना है वह लचीला होना चाहिए, परिचित विषयों से मिलकर बनता है, एक किस्म प्रकार प्रदान करता है, यानी कि प्रोवाइड्स अ वैरायटी, या फिर इसमें उपरोक्त सभी राइट वन हो जाएगा। तो डिफरेंट यहाँ पे आपका उपरोक्त सभी यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है वह आपका राइट हो जाएगा। अधिक व्यापक योजना है, सबसे बड़ी योजना क्या है? संसाधन योजना, पाठ्य योजना, इकाई योजना है, फिर उपरोक्त सभी। कहने का मतलब है जब इसमें, तो इसमें जो सबसे अधिक व्यापक योजना हो जाएगी वो क्या हो जाएगी? संसाधन योजना। क्या हो जाएगी? रिसोर्स प्लान जो है वो अधिक व्यापक योजना हो जाएगी। गणित में सूत्रों को स्थापित करने की उपयुक्त विधि कौन सी मानी जाती है? आगमन विधि। सूत्रों को स्थापित करने की उपयुक्त विधि आपकी आगमन विधि मानी जाती है। आइए आगे बढ़ते हैं। वास्तविक सोच, प्रयोग और निरीक्षण पर आधारित विधि कौन सी है? वास्तविक सोच, फिर आप उसमें प्रयोग भी कर पा रहे हैं, निरीक्षण भी कर पा रहे हैं, तो वह विधि डेफिनेटली इसमें आपका प्रयोगशाला विधि हो जाएगी। प्रयोगशाला में ही तो हम प्रयोग करके सीख पाते हैं, प्रयोग कर पाते हैं, प्रयोग करके देख पाते हैं। ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपका वो राइट हो जाएगा। अज्ञात से ज्ञात को किस विधि में उन्नत किया जाता है? अज्ञात से ज्ञात विधि में जो है वह आपका विश्लेषण विधि में जाता है। अज्ञात से ज्ञात को किस विधि में उन्नत किया जाता है? तो ये आपका विश्लेषण विधि में, ऑप्शन सी एनालिसिस में जाता है। ठीक है, ऑप्शन 27 का आंसर नंबर सी जो है वो आपका राइट हो जाएगा। परियोजना पद्धति को, परियोजना पद्धति की वकालत किसके द्वारा की गई थी? यानी कि परियोजना पद्धति, प्रोजेक्ट मेथड किसने दिया था? प्रोजेक्ट मेथड का जहां भी नाम आता है वहां पे किलपैट्रिक आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। क्या सही हो जाएगा? किलपैट्रिक जो है वह राइट आंसर हो जाएगा। वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित विधि कौन सी है? परियोजना विधि जो है यह वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित विधि है। Option B is the right one over here. प्यारे दोस्तों, आपको हम बताते चलें कि हम Paid Notes भी प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, अगर आप इंटरेस्टेड हों, लेना चाहते हों तो हमारा नंबर नोट कर लीजिए, 9628182649। ठीक है, 9628182649। इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। हमारे नोट्स लेने के बाद आपको बाहर से यानी कि मार्केट से कुछ भी खरीदने की आवश्यकता नहीं रहती है। पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, पूरी जिम्मेदारी SP SIR की Smarter EveryDay की होती है। आपको फुल कंटेंट प्रोवाइड कराया जाता है।
दूसरा फायदा आपको ये रहता है कि अगर आप मार्केट से, जैसा कि आप एमसीक्यूज या ऑब्जेक्टिव टाइप कंटेंट खरीदेंगे, ठीक है, तो आपको सिर्फ वही कंटेंट मिलेगा एमसीक्यूज जो आप खरीद करके लाएंगे। हमारे पास आपको बेनिफिट ये रहता है कि अगर अगर आप हमारे नोट्स लेते हैं तो हमारा कंटेंट तो आपको मिलता ही है, प्लस मार्केट में जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप नया कंटेंट आता है वो हम आप तक पहुंचा देते हैं पीडीएफ फॉर्म के माध्यम से। इसमें आपका डबल फायदा हो गया, आपको हमारा भी कंटेंट मिल गया, जो मार्केट में है वो भी मिल गया। मार्केट वाला हम क्यों दे देते हैं? ताकि बच्चा, अगर आप बच्चे ने एक जगह पैसा खर्च किया है तो वो दूसरी जगह उसका पैसा खर्च ना हो, इसीलिए वह भी कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करा देते हैं आपके सेटिस्फैक्शन के लिए, आपकी संतुष्टि के लिए। आपको ऐसा ना लगे कि मार्केट में जो कंटेंट आया है वो भी हमें खरीदना चाहिए, क्या पता उसमें कुछ अलग दिया हो, इसलिए तो नंबर जो दिया गया है वहाँ मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ड्रिल कार्य का रूप हो सकता है, ड्रिल कार्य का रूप मौखिक, गृह कार्य, लिखित, उपरोक्त सभी क्या हो सकता है? तो इसका जो ड्रिल कार्य का रूप आपका मौखिक भी हो सकता है, गृह कार्य, लिखित, ये सभी प्रकार का हो सकता है। ऑप्शन डी। मैं आपको दिखा देता हूँ जो मार्केट में कंटेंट आता है वो हम कैसे प्रोवाइड कराते हैं। जैसे ये ऑब्जेक्टिव टाइप कंटेंट है, ठीक है, मार्केट में, ओके। तो अभी इसमें देखिए ये फुल ऑब्जेक्टिव टाइप है, मैथ्स की बात कर रहे हैं, मैथ्स का ही ये पूरा इजी नोट्स है और ये फुल प्रॉपर तरीके से इसकी मैंने पीडीएफ बना करके आंसर टिक करके और स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कराया है, ताकि स्टूडेंट्स को ये ना लगे कि जो मार्केट में कंटेंट आया है वो हमको नहीं मिला, ठीक है। विद आंसर जो उसमें दिया है वो भी हमने इसमें से नहीं हटाया है, ताकि स्टूडेंट्स अपना आंसर भी मैच कर लें। एंड आप प्रॉपर देख सकते हैं कि इसमें फुल आप विद मतलब बहुत अच्छे तरीके से दिख भी रहा है, ठीक है। तो अगर आप चाहें इंटरेस्टेड हो तो आप ले सकते हैं, जो नंबर दिया गया है वहाँ आप मैसेज कर सकते हैं। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की। क्वेश्चन है पूरक लिखित कार्य है, पूरक लिखित कार्य कौन सा हो जाएगा? गृह कार्य जो है, होमवर्क जो है, यह आपका कॉम्प्लीमेंट्री रिटर्न वर्क है, ठीक है। क्या होमवर्क जो है यह आपका कॉम्प्लीमेंट्री रिटर्न वर्क हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू इज आकस्मिक सह संबंध में मुख्य भूमिका किसकी है? तो शिक्षक की है, लेखक की है, पाठ्यक्रम के योजनाकार की है या फिर माता-पिता की है। आकस्मिक सह संबंध में जो मुख्य भूमिका होती है वह आपके शिक्षक की है। किसकी? Incidental correlation the main role is of the teacher. चरों के बीच सहसंबंध हो सकता है, मतलब कि वेरिएबल्स के बीच में, ठीक है, टू वेरिएबल टू वेरिएबल्स के बीच में जो सहसंबंध होता है कोरिलेशन, वह आपका सकारात्मक भी हो सकता है, नकारात्मक भी हो सकता है। क्या सकारात्मक भी हो सकता है, नकारात्मक भी हो सकता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों राइट हो जाएंगे। सतर्कता के विकास में निम्नलिखित में से कौन अधिक सहायक है?
तो सतर्कता के विकास में जो अधिक सहायक है आपका वह क्या हो जाएगा? वह आपका मौखिक कार्य हो जाएगा। ठीक है, इसमें लिखित कार्य नहीं होगा, गृह कार्य नहीं होगा, क्या राइट हो जाएगा? ऑप्शन सी मौखिक कार्य is the right one over here. Question number 35, शिक्षण सहायक सामग्री का सर्वाधिक उपयोग किसमें होता है? शिक्षण सहायक सामग्री जो आपका टीचिंग लर्निंग मटेरियल होता है उसका सबसे अधिक अधिक यूज हम किसमें करते हैं? अंकगणित में या फिर ज्योमेट्री में, अलजेब्रा में या फिर त्रिकोणमिति में। तो इसका सबसे अधिक यूज जो है वह हम किसमें करते हैं? ज्यामिति में, यानी कि ज्योमेट्री में, जिसमें हमें चित्र वगैरह बनाने होते हैं, कोण बनाने होते हैं, है ना, उसमें भी यूज करते हैं इसको। ज्यामिति में सबसे ज़्यादा यूज होता है, नाम ही उसका ज्योमेट्री है। गणित में सबसे उपयोगी शिक्षण सहायता क्या होती है? तो गणित में सबसे उपयोगी जो शिक्षण सहायता मानी गई है वह आपकी श्रव्य दृश्य सामग्री मानी गई है, जहां बच्चा श्रव्य भी कर रहा है, दृश्य भी कर रहा है, यानी कि सुन भी रहा है, देख भी रहा है, ठीक है, तो वो ज़्यादा हेल्पफुल होती है। सबसे प्रभावी शिक्षण सहायता क्या है? सबसे प्रभावी शिक्षण सहायता, the most effective teaching aid क्या है? वह आपका प्रत्यक्ष अनुभव। सबसे इफेक्टिव वही टीचिंग है जिसका हमें प्रत्यक्ष अनुभव देखने को मिले। एक शिक्षक को सभी विषयों का बहुमुखी ज्ञान होना चाहिए, जिसके लिए आवश्यक है आकस्मिक सहसंबंध, incidental correlation. Option A is the right one over here. गणित में सहसंबंध इंगित करता है, यानी कि जो कोरिलेशन है इन मैथमेटिक्स वो इंडिकेट करता है किसको? वह आपका संयुक्त संबंध को इंडिकेट करता है, पारस्परिक संबंध को, या फिर इन दोनों को। तो वह आपका पारस संयुक्त संबंध को इंडिकेट करता है, ज्वाइंट रिलेशनशिप को इंडिकेट करता है। ऑप्शन ए इसमें आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, option A is the right one over here. निम्नलिखित में से कौन सा विषय गणित से अत्यधिक सहसंबंधित है? रसायन विज्ञान गणित से ज़्यादा टच टच में रहता है, वनस्पति विज्ञान, भौतिक विज्ञान या जंतु विज्ञान। डियर फ्रेंड, यहाँ पे जो भौतिक विज्ञान है यह मैथ से ज़्यादा कनेक्ट रहता है, मैथ से ज़्यादा संबंधित रहता है, क्योंकि मैथ्स में भी सवाल होते हैं और फिजिक्स में भी डेरिवेशन होते हैं बहुत बड़े-बड़े, है ना। आप सभी, आपके पास, सभी के पास फिजिकल साइंस होगी ही होगी, आप सब जानते हैं कितने बड़े-बड़े डेरिवेशन होते हैं, है ना। और जिस तरीके से मैथ्स में पूरा सवाल होते हैं, फिजिक्स में भी सवाल होते हैं, मैथ्स में भी जो फार्मूला लगते हैं फिजिक्स में भी फार्मूला वही यूज होते हैं, तो इसलिए ये ज़्यादा टच में रहती है किसके, मैथ्स के। गणित की सबसे उपयोगी पाठ्यपुस्तक में क्या है? कई हल किए गए उदाहरण और अभ्यास के कुछ प्रश्न होते हैं, या फिर इसमें अभ्यास के लिए पर्याप्त हल किए गए चित्र और अधिक प्रश्न होते हैं, सभी प्रश्न हल होते हैं, सभी अभ्यास प्रश्न हल होते हैं, या फिर उपरोक्त सभी, इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा। राइट इसमें क्या हो जाएगा? देखिए, जो सब गणित की सबसे उपयोगी पाठ्यपुस्तक जो होती है उसमें कई हल किए गए उदाहरण होते हैं और अभ्यास के कुछ प्रश्न भी होते हैं। एक्सरसाइज भी आपको दे दी, एग्जाम्पल्स भी दे दिए, एग्जाम्पल के माध्यम से पूरी एक्सरसाइज हल हो जाती है।
अभ्यास के लिए पर्याप्त हल किए गए चित्र भी होते हैं और प्रश्न भी होते हैं। सभी अभ्यास प्रश्न हल होते हैं। सभी अभ्यास प्रश्न तो हल इसमें बहुत ही कम होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन जो इसमें आपका है वह डी राइट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 42 जो कहता है कहता है कि गणित की पाठ्यपुस्तक में विषय वस्तु का विकास करना चाहिए। विषय वस्तु का विकास किस तरीके से करना चाहिए? अभ्यास के क्रम में, समस्या के क्रम में, तार्किक क्रम में या फिर उपरोक्त सभी क्रम में करना चाहिए। राइट वन आंसर ऑप्शन क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी क्रम में। ऑप्शन डी जो है वह आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43 इज, एक अच्छी पाठ्यपुस्तक की विशेषता यह है कि वह सरल हो और स्पष्ट भाषा में हो। कैसी? ऐसा नहीं कि महंगी हो या शिक्षक द्वारा, शिक्षक जिस, जिसको टीचर ने चुन लिया वही बच्चे उसी को पढ़ें, ऐसा भी नहीं है। सरल हो और स्पष्ट भाषा में होनी चाहिए। गणित की पाठ्यपुस्तक में विषय वस्तु का संगठन होना चाहिए। तो गणित की पाठ्यपुस्तक में विषय वस्तु का जो संगठन है वह आपका पाठ्यक्रम के अनुसार होना चाहिए, है ना। जो आपके सिलेबस में चीज़ें हैं, जो करिकुलम में निर्धारित की गई हैं, वही पाठ्यपुस्तक में होनी चाहिए। ऐसी पाठ्यपुस्तक, ऐसी किताब जो हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं है, वो हमारे किसी काम की नहीं है। माप का सबसे विश्वसनीय जो पैमाना है वह क्या माना जाता है? माप का सबसे विश्वसनीय पैमाना आपका अनुपात है। क्या है? Ratio. Option A is the right one. उपस्थिति प्रपत्रों के आधार पर अंक प्रदान करना क्या कहलाता है? यह आपका अनुपात मापनी कहलाता है। उपस्थिति प्रपत्रों के आधार पर अंक प्रदान करना अनुपात मापनी कहलाता है। ठीक है, 46 का आंसर नंबर सी जो है वह आपका राइट हो जाएगा। मूल्यांकन का निकट से संबंध है। मूल्यांकन का निकट से संबंध है किसके निकट से? मूल्यांकन का मूल्यांकन रणनीतियों से बहुत निकट से संबंध है। ऑप्शन 47 का बी जो है वह राइट हो जाएगा। गणित के शिक्षण में मूल्यांकन किया जाना चाहिए किसका? सीखने के अनुभव प्रदान करने के समय मूल्यांकन किया जाना चाहिए। उद्देश्यों के स्पष्टीकरण के समय मूल्यांकन किया जाना चाहिए। उद्देश्यों के स्पष्टीकरण और सीखने के अनुभव प्रदान करने के बाद मूल्यांकन किया जाना चाहिए, या फिर ये सारे सभी स्तरों पर मूल्यांकन किया जाना चाहिए। तो यहाँ पे सभी स्तरों पर मूल्यांकन किया जाना चाहिए, इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी है यहाँ पे वह राइट हो जाता है। मूल्यांकन किसके द्वारा किया जाता है? मापन, मूल्यांकन का निरूपण, ग्रेडिंग या फिर ये सभी। तो मूल्यांकन जो है वह आपका इन सभी के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन डी जो है राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, क्वेश्चन कहता है, देखिए, निदान का प्रशासनिक कार्य होता है जैसे वर्गीकरण, छात्रों का प्रमोशन और ग्रेडेशन, चयन, उपरोक्त सभी। तो निदान का प्रशासनिक कार्य हमारा वर्गीकरण भी होता है, छात्रों का प्रमोशन और ग्रेडेशन भी होता है, चयन भी होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट हो जाएगा। हम बढ़ जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्वेश्चन कहता है सी सी ई किस आदत को विकसित करने में मदद करता है? जो सीसीई है वह, वह किस आदत को, यहाँ पे जैसे बात है सीसीई की, तो पहले हम सीसीई को समझते हैं। सीसीई क्या होता है? सीसीई का मतलब होता है कंटिन्यूअस, क्या होता है? Continuous and continuous and comprehensive evaluation. क्या होता है? कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्युएशन, जिसको हिंदी में सतत और व्यापक मूल्यांकन कहते हैं। ठीक है, तो जब बच्चे का सतत और व्यापक मूल्यांकन होता रहता है तो ये किस आदत को विकसित करने में मदद करता है? इससे बच्चे की सेल्फ स्टडी अच्छी हो जाती है, स्वाध्याय जिसको कहते हैं, एडवांस प्रिपरेशन ऑफ लेसन, यानी कि वो पाठ की तैयारी पहले ही कर सकता है। जब उसका सतत यानी कि एक निरंतर तरीके से मूल्यांकन होता रहेगा, व्यापक स्तर पर उसका मूल्यांकन होगा, बच्चा कब क्या सीख रहा है, है ना, मतलब वो उसमें कुछ वो आगे बढ़ रहा है या पीछे जा रहा है, ऐसा तो नहीं है पहले उसकी परसेंटेज 80 आई थी, इस बार हो सकता है 75 रह गई, या 80 से वो 85 पहुंचा कि नहीं पहुंचा। कहने का मतलब है कि उसमें ग्रोथ हो रही है कि नहीं हो रही है, पीछे तो नहीं जा रहा है। जब बच्चे का निरंतर मूल्यांकन होता रहेगा तो हम उसको अच्छी तरीके से समझ पाएंगे, जान पाएंगे, उसकी गहराई तक समझेंगे बच्चे में कहाँ कमी है, है ना, और क्या इसके अंदर स्किल्स हैं, क्या खूबियाँ हैं। तो यहाँ से बच्चा रेगुलर स्टडी भी करता रहेगा। ये सारी ही जो है चीज़ें उसके अंदर आएंगी और ये इस आदत को विकसित करने में मदद करता है। सीसीई खत्म करने में मदद करता है। किस चीज़ को खत्म करने में मदद करता है? मेमोराइजेशन को खत्म करता है ये, सेल्फ स्टडी को ख़त्म करता है, या फिर रेगुलर स्टडी को ख़त्म करता है। जिन्हें रेगुलर स्टडी भी उसमें आती है, सेल्फ स्टडी भी आती है उसमें। ठीक है, तो यहाँ पे जो याद रखना है मेमोराइजेशन, ये यहाँ पे आपका right answer option number A is the right one over here. Next question है सीसीई जो आपका कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन है, जिसको सतत और व्यापक मूल्यांकन कहते हैं, यह फीडबैक प्रदान करता है किसको? बच्चे को, माता पिता को, शिक्षक को, उपरोक्त सबको। किसको फीडबैक मिलता है? तो इससे जो है हमारा वह सभी को फीडबैक मिलता है कि आखिर बच्चा कितना अच्छा है, है ना, उसमें कितनी ग्रोथ हो रही है। ठीक है, किसको देता है फीडबैक? सभी को मिलता है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। हम आगे बढ़ जाएंगे। सीसीई इसके विकास पर जोर देता है। किसके विकास पर जोर देता है? ये आपका शैक्षिक क्षेत्र, व्यक्तिगत क्षमता, गैर शैक्षिक क्षेत्र, इन उनमें से सभी पर जोर देता है। ऑप्शन नंबर जो डी है आपका वह राइट हो जाएगा। मौजूदा परीक्षा प्रणाली इसके लिए अवसर प्रदान करती है। किसके लिए अवसर प्रदान करती है? तो उपचारात्मक शिक्षण में, समृद्ध निर्देश देने में, आपसी सांत्वना, या फिर इनमें से कोई भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर इसमें आपका डी जो है वह राइट हो जाएगा, इनमें से कोई भी नहीं है। परीक्षण का उद्देश्य कक्षाओं की तुलना करना होता है, तो उपयोग किया जाता है। क्या उपयोग किया जाता है? शैक्षिक निर्मित परीक्षण उपयोग किया जाता है। ऑप्शन ए जो है वह आपका राइट है। उपलब्धि परीक्षण है, शिक्षक निर्मित, मानकीकृत दोनों है या फिर इनमें से कोई भी नहीं है। तो जो उपलब्धि परीक्षण है, जो अचीवमेंट टेस्ट है, वह टीचर मेड भी होता है, यानी कि शिक्षक निर्मित भी होता है, मानकीकृत भी होता है। ऑप्शन यहाँ पे जो सी है आपका, ए और बी दोनों राइट हो जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर हम सी के साथ चले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, फिफ्टी एट कहता है शैक्षिक निदान का संबंध किससे है? संज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्य से। जी हाँ, बात सही है, शैक्षिक निदान का संबंध है संज्ञानात्मक पक्ष के उद्देश्य से, भावात्मक पक्ष के उद्देश्य से भी है, क्रियात्मक पक्ष के उद्देश्य से भी है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो डी है आपका वह राइट हो जाएगा। हम बढ़ जाएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शैक्षिक निदान के क्षेत्र में उपयोग किया जाता है साक्षात्कार, अवलोकन, नैदानिक परीक्षण में से सभी। शैक्षिक निदान के क्षेत्र में जो उपयोग किया जाने वाला है वह आपका क्या है? इनमें से सभी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है वह आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट वन इज मानदंड संदर्भित परीक्षण बच्चे के प्रदर्शन को संबंधित करता है। किससे संबंधित करता है? या सीखने के अनुभव से संबंधित करता है। Option C is the right one. वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा यानी कि objective type test, MCQs based exam जो अधिकतर प्रयोग की जाती है और उपयोग होती है उसे हम बहुविकल्पीय आइटम कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुविकल्पीय आइटम कहते हैं। Option B is the right one over here. वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या होती है? जो हमारा ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट होता है, जो आपका एग्जाम ऑब्जेक्टिव होने जा रहा है, इसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? इसकी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसके अंदर विश्वसनीयता रहती है। क्यों विश्वसनीयता रहती है? कि भाई अगर आपके 75 में से पूरे 75 सही हैं तो आपको 75 मिलेंगे, 74 नहीं मिलेंगे। लेकिन लिखित पेपर में चाहे आप एज it is जो किताब में लिखा है सेम टू सेम छाप करके आ जाओ, 75 में 75 नहीं मिलेंगे। दूसरी बात, आप इसमें अपना भी डालते हैं, बना बना के भी लिखते हैं, कहीं पे कहीं पर तो जो आपको खुद नहीं समझ में आ रहा है वो आप लिखे पड़े हैं, है ना, उसमें भी आपको नंबर मिल रहे हैं। उसमें विश्वसनीयता इतनी नहीं रहती जितनी यहाँ पे रहती है। यहाँ पे जो आंसर सही है आप उसको टिक करेंगे, है ना, इसमें आपको एक्स्ट्रा नंबर नहीं मिलेंगे, तो ये ज़्यादा वैल्यूबल होती है। वस्तुनिष्ठ की प्रकार की जो परीक्षा की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता ये रहती है कि इसमें विश्वसनीयता होती है, इसमें भेदभाव शक्ति नहीं होती है, इसमें वस्तुनिष्ठता होती है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो डी है आपका वह राइट हो जाएगा। और हम आगे बढ़ जाएंगे। क्वेश्चन कहता है आकांक्षा कक्षा पाँच में गणित की एक मेधावी छात्रा है, बहुत होशियार बच्ची है। निम्नलिखित में से कौन उसकी क्षमताओं को बढ़ाने में उसकी सबसे अधिक मदद करेगा? कौन उसकी जो क्षमताएं हैं उसको बढ़ाने में मदद करेगा?
प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में उसकी मदद करना, क्लास मॉनिटर अगर उसको बना दिया जाए तो उसकी जो क्षमता है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी। क्या मॉनिटर बनाने से बढ़ जाएगी? अतिरिक्त उन्नत विषयों को पढ़ाना या फिर उसके विषयों से संबंधित परियोजनाओं को विकसित करने में उसकी मदद करना। राइट वन ऑप्शन इसमें ये होगा कि अतिरिक्त उन्नत विषयों को पढ़ाना, यानी कि जो एडिशनल टीचिंग हर एडवांस्ड टॉपिक, जो कुछ एडवांस्ड टॉपिक हैं, जब हम बच्चे को वो भी पढ़ाएंगे तो उसकी क्षमता और बढ़ेगी, है ना, उसके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस आएगा। तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो सी है यहाँ पे वो राइट हो जाएगा। प्रतिभाशाली बच्चों के मामले में निम्नलिखित में से किस प्रकार के पाठचर्या का उपयोग किया जा सकता है? किस प्रकार के पाठचर्या का उपयोग किया जा सकता है? तो इसमें आपका संवर्धन पाठचर्या का प्रयोग किया जा सकता है, जिसको इनरिचमेंट करिकुलम कहते हैं। गणित की सबसे उपयुक्त परिभाषा इस प्रकार दी जा सकती है। किस प्रकार दी जा सकती है? इसको हम तार्किक तर्क का विज्ञान कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? तार्किक तर्क का विज्ञान कह सकते हैं। निगमनात्मक तर्क के मूल तत्व हैं अपरिभाषित शर्तें, परिभाषित शर्तें, सूक्तियां और अभिधारणाएं, या फिर उपरोक्त सभी। इसमें आपका राइट हो जाएगा। राइट वन क्या होगा? अपरिभाषित शर्तें, परिभाषित शर्तें, सूक्तियां, अवधारणाएं, सभी आ जाएगा इसमें। ठीक है, all of the above is the right one over here. गणित के अध्ययन में हम उपयोग करते हैं किस चीज का? सूक्तियां विधि का, औपचारिक स्वयंसिद्ध विधि, अनुवंशिक विधि, ऊपर बताए गए सभी तरीके यूज करते हैं। तो इसमें हम ऊपर बताए गए सभी तरीके यूज करते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी के साथ चले जाएंगे। क्वेश्चन कहता है विचारों की रचनात्मकता और मौलिकता किसके द्वारा विकसित की जाती है? जो एक विचारों की रचनात्मकता होती है, मौलिकता होती है, वह आपकी ब्रेन स्टॉर्मिंग, क्या ब्रेन स्टॉर्मिंग के द्वारा विकसित की जाती है। इसलिए ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी है वह राइट हो जाता है और हम आगे बढ़ जाते हैं। एक समस्या केंद्रित और लोकतांत्रिक तक लोकतांत्रिक तकनीकी है। कौन सी तकनीकी है? वह आपकी ब्रेन स्टॉर्मिंग हो जाएगी, जो कि एक समस्या केंद्रित है और लोकतांत्रिक तकनीकी मानी जाती है। Option A is the right one. Question इस पाठचर्या निर्माण का चरण है क्या? पाठचर्या निर्माण का चरण क्या है? इसमें उद्देश्यों का निरूपण होता है, सामग्री का चयन होता है, पाठ्यक्रम सामग्री का संगठन, तो उपरोक्त सभी आपका आंसर यहाँ पे सही हो जाता है। एक दो अंकों की संख्या उसके अंकों के योग से चौवन अधिक है, इस अंकों के बीच का अंतर क्या है? कितना होगा अंतर? इसमें अंतर आपका एक आएगा। कितना आएगा? एक आएगा। इसको सॉल्व कर लीजिएगा बैठ करके। पहले बीस प्राकृतिक संख्याओं को n equals to one two three four five six seven eight nine ten से लेकर के ट्वेंटी के रूप में लिखा जाता है। जब इस संख्याओं को सोलह से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या आएगा?
तो इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो इसका जो शेषफल आएगा वह जीरो आएगा। कितना आएगा? जीरो आएगा। ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट हो जाता है। हम आगे बढ़ते हैं। यदि किसी संख्या में सम स्थानों और विषम स्थानों पर आने वाले योग के आने वाले अंकों के योग का अंतर जीरो है तो संख्या किससे विभाज्य है? तो वह संख्या हमारी ग्यारह से विभाज्य है। किससे विभाज्य है? ग्यारह से। गणित शिक्षा का मुख्य लक्ष्य क्या है? गणित शिक्षा का मुख्य लक्ष्य होता है बच्चों की गणित करने की क्षमता विकसित करने के लिए, यानी कि to develop children's abilities for mathematics mathematization. ठीक है, option D is the right one over here. प्राथमिक स्तर पर गणित की एक अच्छी पाठ्यपुस्तक की निम्नलिखित में से कौन सी एक महत्वपूर्ण विशेषता है? यानी कि मैथ्स की एक सबसे अच्छी जो पुस्तक है, जो बुक है, उसकी क्या विशेषता है? अवधारणाओं को संदर्भों के माध्यम से पेश किया जाना चाहिए। जो भी अवधारणाएं हैं उनको संदर्भों के माध्यम से क्या किया जाना चाहिए? पे, पेश किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि कठोर अभ्यास दे दिया जाए, आकर्षक और रंगीन हो, मोटी और बड़ी हो, है ना। ऑप्शन ए आपका जो है वह राइट हो जाएगा। हम आगे बढ़ जाएंगे। गणित की पहेलियां प्राथमिक स्तर पर मदद करती हैं। जो गणित की पहेलियां होती हैं वह प्राथमिक स्तर पर किस रूप में मदद करती हैं? कक्षा के मेधावी छात्रों की पहचान करने में, यानी कि पहेलियां अगर हम पूछेंगे तो जो मेधावी छात्र होंगे, ब्रिलियंट स्टूडेंट्स, वो उनकी हम पहचान कर लेंगे, ऐसा नहीं है। छात्रों का मनोरंजन प्रदान करने में भी नहीं है, समस्या सुलझाने के कौशल का परीक्षण करने में या फिर समस्या सुलझाने के कौशल को बढ़ावा देने में। जो पहेलियां होती हैं उसमें बच्चा अपना दिमाग यूज़ करता है, जिससे कि उसके अंदर प्रॉब्लम्स को प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन ढूंढने की स्किल जो है वो प्रमोट होती है, वो इंक्रीज होती है, बढ़ती है। कक्षा के अंत में छात्रों को गृह कार्य दिया जाता है। छात्रों के खाली समय का सदुपयोग करने के लिए, छात्रों को व्यस्त रचाने के लिए, यानी कि बच्चा बिजी रहे, प्राप्त ज्ञान को लागू करने के लिए जो भी बच्चे ने नॉलेज स्कूल में गेन किया है वो अप्लाई कर सके, या फिर सारे ही बातें यहाँ पे ठीक हैं। तो यहाँ पे जो ऑप्शन राइट है आपका वो ये है सी नंबर, प्राप्त ज्ञान को लागू करने के लिए। आपने जो भी कक्षा में सीखा, स्कूल में सीखा, आप घर जा कर के उसको अप्लाई कीजिए, है ना, उन चीज़ों को फोकस करिए, तो इसीलिए गृह कार्य दिया जाता है। ठीक है, ऐसा नहीं कि बच्चा व्यस्त बना रहे, खाली ना घूमे, ऐसा नहीं होता है। बहुत सारा गणित जानने की तुलना में ये जानना उपयोगी है कि गणित कैसे किया जाता है। ऐसा नहीं कि आपने बहुत सारी किताबें मैथ्स की पढ़ ली, उससे बेहतर है ये जानना उपयोगी कि गणित कैसे किया जाता है। यह कथन, यह किसके कथन द्वारा किया दिया गया था, यानी किसने ये कथन दिया था, ये आपका डेविड व्हीलर ने दिया था। ऑप्शन ए इसमें जो है वह राइट है। क्वेश्चन इस प्राथमिक स्तर के लिए कौन सी शिक्षण तकनीक उपयुक्त नहीं है? कौन सी शिक्षण तकनीक उपयुक्त नहीं है? संगोष्ठी जो है वह उपयुक्त नहीं है। विद्यार्थियों को गृह कार्य देना एक क्या है? गृह कार्य देना एक तकनीक है। क्या है? गृह कार्य देना एक तकनीक मानी जाती है। कक्षा नौ में निर्देशांक ज्यामिति का परिचय देने के लिए एक उपयुक्त उपागम कौन सा है? वह आपका प्रौद्योगिकी एकीकरण का उपयोग करके प्रदर्शन से। ठीक है, यह एक उपयुक्त उपागम माना जाता है। सतर्कता के विकास में निम्नलिखित में से कौन अधिक सहायक है? तो इसमें अधिक सहायक आपका मौखिक कार्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मौखिक कार्य आपका अधिक सहायक हो जाएगा। एक अच्छे गणितज्ञ बनने के लिए किसी को सक्षम होना चाहिए। अगर आप अच्छे मैथमेटिशियन बनना चाहते हैं तो उसके लिए क्या ज़रूरी है? उसके लिए आपका अवधारणाओं को समझें, उनको लागू करें और कनेक्शन बनाएं, यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Understand and apply and make connection across the concepts. आगे बढ़ते हैं, गणित में कंप्यूटेशनल कौशल को किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? तो इसको हम कक्षा में व्यावहारिक गतिविधियों का संचालन करके बढ़ा सकते हैं। अ, कौन सा गणित का निर्माण खंड नहीं है? फॉर्मूला, अपरिभाषित शब्द हो गए, सूक्तियां हैं, खुला वाक्य हो गया। क्या हो जाएगा राइट वन? फॉर्मूला। ठीक है, ऑप्शन ए आपका राइट वन हो जाएगा। गणित का निर्माण खंड नहीं है, फॉर्मूला। आगे बात करते हैं, तर्क के नियमों का उपयोग करके अनुपात के सत्य को स्थापित करना क्या कहलाता है? यह आपका प्रमेय कहलाता है, थ्योरिज्म। ठीक है, आपने खूब थ्योरियां पढ़ी होंगी, प्रमेय पढ़ी होंगी, पाइथागोरस प्रमेय आपने पढ़ी होगी। गणित को विज्ञान का दर्जा दिलाने वाले वैज्ञानिक कौन हैं? कौन है? पाइथागोरस जो हैं, यह गणित को विज्ञान का दर्जा दिलाने वाले हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर जो 87 है उसका राइट वन ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। गणित के इतिहास में किसके युग को विकास का अंधकार युग कहा जाता है? किसको कहा जाता है? आपका रोमन को जो है विकास का अंधकार युग कहा जाता है। ऑप्शन डी आपका राइट हो जाता है। नियम निष्ठा किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो नियम निष्ठा जो है वह आपकी डेविड हिल्बर्ट के द्वारा शुरू की गई थी। अब आप खुद ये समझ पा रहे होंगे किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। किसने कहा कि गणित वह भाषा है जिसके साथ ईश्वर ने ब्रह्मांड लिखा है? ऐसा आपके गैलीलियो कहते हैं। कौन? गैलीलियो ने यह बात कही है। गणित में सबसे स्पष्ट चीज को कम से कम स्पष्ट तरीके से साबित करना शामिल है, किसके द्वारा कहा गया है? ये आपके कॉपरनिकस के द्वारा कहा गया है। किसके द्वारा? कॉपरनिकस ने ये बात कही है। गणित बनाए नहीं जाते, पैदा होते हैं। जो गणितज्ञ होते हैं वो बनाए नहीं जाते हैं, पैदा होते हैं। ये बात कहने वाले कौन हैं? ये आपके पाइंकेयर हैं। किसने कहा? पाइंकेयर ने बात कही है। गणितीय क्लब में भाग लेना है, गणितीय क्लब में भाग लेना एक योग्यता है। क्या होगा? एक योग्यता है। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाता है। सीखने की प्रक्रिया में विचार की प्रक्रिया कौन सी है? सीखने की प्रक्रिया में जो विचार की प्रक्रिया है वह इसमें से कौन सी हो जाएगी? वह आपकी आगमनात्मक हो जाएगी, इंडक्टिव मेथड हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ भी आपका राइट है। विषम का पता लगाएं, नकल, हेरफेर, विशेषता वर्णन या शुद्धता। इसमें सब में जो है कुछ तीन हैं इसमें जो एक जैसे हैं।
एक है जो सबसे अलग है। तो इसमें आपका जो विशेषता का, किसी विशेषता का वर्णन करना, यह इन तीनों से अलग है। ऑप्शन डी राइट हो जाता है। विद्यार्थियों की उपलब्धि में सुधार पर जोर दिया जाता है। मानदंड संदर्भित परीक्षण, मानक संदर्भित परीक्षण के द्वारा, नैदानिक परीक्षण या फिर ये सभी परीक्षण अप्लाई होते हैं। तो यहाँ पे आपका जो राइट वन ऑप्शन होगा वह उपरोक्त सभी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस प्रकार के परीक्षण में कोई मानदंड आवश्यक नहीं है? वह आपका मानक संदर्भित परीक्षण जो है इसमें कोई मानदंड आवश्यक नहीं है। Next one question number 98 is पाँच, पंद्रह और बीस के एलसीएम और एचसीएफ का अनुपात क्या होगा? जब आप इनका एलसीएम और एचसीएफ का निकालेंगे तो उसका अनुपात कितना होगा? उसका अनुपात आपका निकलेगा बारह अनुपात एक जब आप निकालेंगे। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का एलसीएम छत्तीस है और उनका योग तीस है, तो वो संख्याएं क्या होंगी? वो संख्या हमारी बारह और अट्ठारह हो जाएंगी। आज का हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है एंड आपसे बताना चाहेंगे, नंबर आप नोट कर लीजिएगा जैसा मैंने बताया है। ठीक है, नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं, नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्म में व्हाट्सएप पे भेजे जाते हैं। ठीक है, आप आसानी से उनको पढ़ सकते हैं, बहुत अच्छा कर सकते हैं। Nine six two eight one eight two six four nine इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। वह छोटी सी छोटी संख्या जो सात, नौ और बारह से विभाजित करने पर एक शेषफल देती है वह आपकी दो सौ पंद्रह हो जाएगी। क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा and thank you so much. मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।